नवश्कार मैं हूं सुक्रती रोय चैटर जी और बोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है कोरोना का कहर हर किसी के सिर पर मंड़ा रहा है चिंता की बात तो ये है कि कोरोना की दूसरी लहर हर उमर के लोगों के लिए बेहद खतरनाक है कोरोना फेपड को ही नहीं शरीर के कई जरूरी अंगों को भी खराब कर रहा है एक अध्यन में रिपोर्ट सामने आई है कि कोरोना लिवर को भी खराब कर सकता है शरीर का जरूरी अंग लिवर हमारे शरीर के लिए 500 से भी जादा काम करता है जिनमें खाया पिया पचाना, टॉक्सिक बाहर निकालना, शुरीर को एनरजी देना, बीमारियों से लड़ने की ताकत देना आदी शामिल है इसलिए जरूरी है कि आपका लिवर ठीक तरह से काम करें लिवर की कमजोरी दूर करने के लिए पालक और गाजर का जूस पिएं, इससे कमजोरी दूर होगी, फैटी लिवर की समस्या है तो लौकी, चुटकी बर हल्दी, धनिया, गिलोई और काला नमप मिलाकर जूस बनाएं ये जूस आपके लिवर की सारी गंदगी बाहर निकाल देगा, हरी सबजियां जादा खाएं लहसुन खाएं क्यूकि इससे लिवर की फैट दूर होती है, लसी भी इन दिनों के लिए बढ़िया है वही एंटिसेप्टिक गुडों से भर पूर हल्दी, कई बीमारियों का रामबाण है लिवर को हल्दी बनाय रखने के लिए, रात को सोने से पहले हल्दी वाला दूर पिये साथी आप करेला भले ही स्वाद में आपको कड़वा लगता हो, लेकिन लिवर के लिए बहुत गुड़कारी है रोजाना एक ग्लास करेले का जूस लिवर को स्वस्थ बनाय रखेगा अगर आपको फैटी लिवर की परिशानी होगी तो वो भी खत्म हो जाएगी आप जूस नहीं पी सकते हैं तो सबजी के रूप में भी करेले का सेवन करें वही सेव का सिरका आपके लिवर के लिवर के लिए बहुत बढ़िया है एक दिन में कम से कम दो बार एक एक चम्मच सेव का सिरका और शहद एक दिलास पानी में मिला कर पिए इस से लिवर तंदरुस्त होगा और वजन भी कम होगा बाहर का तला भुना और मीठा जादा खाने से परहेज करें सफेद चने, राजमा कम खाएं, हलकी फुलकी एक्ससाइज रोज करें यही डायेट मंतर आपके लिवर को सेहत मंद बना रखेगा और आपकी इमिनिटी सिस्टम को भी लगातार बूस्ट करता रहेगा उमीद करती हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले